अगर आपके विवाम में विलम हो रहा है आपके कारेशेत्र में कारोबार में घाटा हो रहा है या फिर यू कहें कि पैसे की तंगी है संतान सुख से आप पंचीत हैं तो ऐसे में इस नवरात्र काल में मा दुर्गा को आप कैसे प्रसंद कर सकते हैं खासकर कुम्बराश्री वाले लोग आईए जानते हैं एक बार फिर अस्ट्रोजर कृष्णा जी से नवश्कार कुम्बराश्री वालों आपको नवरात्री की हार्दिक शुप कामना और मा भगवती आपके लिए क्या सौगात लेके आए चलिए बताते हैं सबसे पहले आपके राशी का स्वामी है शनी देव और शनी देव की किरपा प्राप्त तो करेंगे करेंगे साथ ही आपको कुछ खास उपाय करने है आपने जो है नौ मंदिरों में जाके जो घड़ा होता है यह नहीं की सुराई रख दें घड़ा रखिएगा और जितना बड़ा घड़ा रखेंगे उतना ही आपके घर में बरकत और उसके बाद ये भी बता दें घड़ा जब आप लेके ज भी अर posteriori सोएगिल् Orleans में जाता है अब शुचार उसक्यान से वारों में ऺुरा आपके परवार आपके पित्रों के लिए आपके घर के लिए और आपके जीवन के लिए बहत ज्यादा उत्तम होयता है आपके कामकाज में दिक्कत नहीं होती आपको हर समस्या हर परवार में जो भी आपके प्रॉब्लम आई है, वो सारी चीज़ें आपकी दूर हो जाती हैं, यदि आपका बच्चा या कोई बच्चा पढ़ाई लिखाई में उसका मन नहीं लग रहा है, तो उनके लिए खास उपाई, आप केसर का और हल्दी का तिलक लगाया करें, हल्दी नहीं तो क उनके लिए ये पूजा अराधना करें, तो भी बैतर रहता है, ऐसे बच्चा जिनकी पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लग रहा है, तो माएं क्या करें, उनके बच्चों को छोटे बच्चे हैं, तो पीले रंग का रुमाल उनके पास रखा करें, पीले रंग से जैसे हम च तरीके से घड़ा भरा रहता है, सब कुछ है, मुग छोटा है, थोड़ा कम निकलता है, तो कोशिचे करिए, जितना हो से के इस नवरातर अपने हाथ जितना पहला के रखेंगे, दानपुन में रखेंगे, उतना ही आपके घर, आपके परवार में, आपके जीवन में, और आपके लिए यह बता दे जिनके विवा आदी में अर्चन आ रही है, विवा में आगर आपके कोई दिक्कत आ रही है, कोई परिशानी आ रही है, तो आपके लिए चीज है, कि आप किसी भी जो कन्या गरीब कन्या है, ज्यादा तर आप यह देखें, यह नहीं कि आपके रि बरतन जरूर लिजेगा, लोहे की कड़ाई उसमें जरूर होनी चाहिए, यह सारी चीजे लेके आप उस गरीपकन्या के विभा में आप जा रहे हैं, वहां पर जाकर उसको देखियाएगा, और यह कामना के साथ जाएगा कि शनी देब, क्योंकि शनी देब जब सत्तम भाव प बढ़ा है, तो इसको थोड़ा सा और बढ़ा दीजे, हाथ खोलना पड़ेगा, तो इससे जो है आपके लिए और ज्यादा बहतर हो जाएगा, और हर शनी बार के दिन आपको एक चीज और अपनाना पड़ेगा, जो काला कुत्त है या वैसे भी कुत्ते हैं, कुत्ते की इससे हमारा दसंभाव के स्वामी है, वो अपने किरपा बनाते हैं, आपका दसंभाव मजबूत हो जाता है, और साथ ही हम यह भी कहेंगे, यदि आपके कोई स्वास्त संबंदी, कोई समस्या है, वो भी दूर हो जाती है, कुल मिला कि हमने इस सारी चीजे जो आपको मा भगवती को पान जरूर चड़ाइए, मीठा पान, तो आपके शत्रू आपसे दूर भागेंगे, आपके कस्ट दूर हो जाएंगा और एक नीबू चड़ा दीजे, बस जैमाता दीए, चले यह वो सरल उपायते हैं, जो कुमराशी वालों को करने चाहिए, अगर उन्हें अपने परिशानियों से छुटकार अपाना है इस नवरात्रकान, तब दगले मुझे अकृष्ण जी को दीजे जाज़त और एक नाफे जैमाता दीए